गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं महेश कुमार फिर से आपका स्वागत करता हूँ अपने वही टॉपिक मनी एंड क्रेडिट में। जैसा कि हम प्रीवियस क्लासेस में रीड कर चुके हैं, मनी का फंक्शन, बार्टर सिस्टम, उसके drawback, sources of credit, formal informal, इन सभी चीज़ों को, इन सभी टॉपिक्स को हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। And the next topic is function of RBI of India, that means Reserve Bank of India. अगर हम सिंपल लैंग्वेज में कहें तो आरबीआई सभी बैंक्स का कह सकते हैं हेड है, that means father of all banks. जितने भी बैंक्स हैं इंडिया में वो सभी आरबीआई के अंडर में ही फंक्शनिंग कर सकते करते हैं। इन दैट रीजन हमारे कंट्री में जो सुप्रीम बैंक है उस बैंक को हम आरबीआई भी कहते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहते हैं। सो, हम कंटिन्यू करते हुए फंक्शन ऑफ आरबीआई के बारे में रीड करेंगे। तो सबसे पहला फंक्शन जो आरबीआई का है that is the supervise the functioning of all banks. RBI जो है वो ऑल बैंक्स को सुपरवाइज करता है कि ऑल बैंक्स प्रॉपर वे में वर्क कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। And second one is monitoring the banks in actually maintaining minimum cash balance. साथ में आरबीआई ये भी देखता है कि आरबीआई के इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग जो मिनिमम कैश बैलेंस बैंक्स में रखना होता है वो बैंक्स ने मेंटेन किया हुआ है या नहीं है। और ये मिनिमम जो कैश बैलेंस है दैट इज 15%, जो हर एक बैंक को अपने पास में होल्ड करके रखना पड़ता है ताकि डिपॉजिटर्स जब चाहे अपना मनी विड्रॉ कर सके। And the third one is RBI seize the banks loan activities. साथ में आरबीआई ये भी देखता है कि जितने भी बैंक्स हैं वो सिर्फ लोन बिजनेसमैन्स, बड़े-बड़े लैंडलॉर्ड्स, इंडस्ट्रियलिस्ट को ही लोन प्रोवाइड ना करें, अदरवाइज जो आपके स्मॉल फार्मर्स हैं, पीजेंट्स हैं, पुअर सेक्शंस हैं, इन सभी को भी लोन की श्योरिटी प्रोवाइड करें। ये सब भी वर्क किसका है? आरबीआई का है। नेक्स्ट वन आता है नंबर 4, जो उस चीज को हम मेन फंक्शन कहते हैं आरबीआई का, और वो फंक्शन है करेंसी प्रिंट करने का। आरबीआई जो है वो भारत के लिए पेपर नोट्स प्रिंट करता है। किसके ब्याफ पर? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ब्याफ पर। कहने का मतलब है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जब आस्क करती है तो उसके बिहाफ पर ही आरबीआई करेंसी नोट्स प्रिंट करता है। नेक्स्ट वन आता है get information. Fifth point, get information. RBI every bank से पीरियडिकली एक इंफॉर्मेशन सबमिट कराता है और पीरियडिकली का मतलब मंथली भी हो सकता है, क्वार्टरली भी हो सकता है, हाफ ईयरली भी हो सकता है और एनुअली भी हो सकता है। ये इंफॉर्मेशन एवरी बैंक्स को आरबीआई के पास में सबमिट करनी पड़ती है, जिसमें एवरी एवरीवन या एवरी बैंक्स को बताना होता है, स्टेटेड करना होता है कि उसने कितना और किस अमाउंट में लोन प्रोवाइड किया है, किसको दिया है और साथ में उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या था। सो सिंपल सी बात है, आरबीआई एक इम्पोर्टेंट इंस्टीट्यूशन है जो कि फॉर्मल सेक्टर को सुपरवाइज करता है, कंट्रोल करता है, साथ में बैंक्स का जो मिनिमम कैश बैलेंस है उसको भी मेंटेन कराता है, लोन एक्टिविटीज को कंट्रोल करता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट फिक्स करता है। ये सब फंक्शंस किसके हैं? आरबीआई के हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है जिसमें compare between formal and informal sector, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फॉर्मल के अंदर एक फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है, एक डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होती है, एवरीवन बैंक से लोन बोरो कर सकता है, जस्ट उन्हें कुछ कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ता है। दूसरा, फॉर्मल सेक्टर्स को कोलेटरल की रिक्वायरमेंट होती है, जबकि इनफॉर्मल को किसी भी कोलेटरल की रिक्वायरमेंट नहीं होती। वहाँ पर रिलेटिव्स, मनी लेंडर्स या लैंडलॉर्ड्स या व्हाटएवर जब चाहें लोन बोरो कर सकते हैं, लेकिन उनका रेट ऑफ इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा होता है। और इस लेसन का सबसे लास्ट टॉपिक है that is the self help group. Simple सा है, नाम से पता चलता है, सेल्फ मीन अपनी खुद की सहायता करना। और ऐसे groups, it is a group of poor peoples, ये गरीब लोगों का एक ग्रुप होता है जिसमें टेन से ट्वेंटी मेंबर्स मिलकर इस ग्रुप को फॉर्म्ड करते हैं, जो एक लिटिल अमाउंट के अंदर सेविंग करते हैं, फंड इकट्ठा करते हैं और एक दूसरे की हेल्प करते हैं। ऐसे ग्रुप को ही हम सेल्फ हेल्प ग्रुप कहते हैं। और ऐसे ग्रुप हमें आज एवरी विलेज में इंडिया में देखने को मिलते हैं, जिसमें एक लिटिल अमाउंट हम सेव करते हैं और इस सेविंग को फिर एक दूसरे की हेल्प में एज ए लोन प्रोवाइड करते हैं, जिसमें बहुत ही कम रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है, लाइक अ फॉर्मल सेक्टर की तरह। अगर हम इसकी फीचर्स की बात करें तो फीचर्स सबसे पहला है, फर्स्ट है, it is a group of ten to twenty peoples, ये दस से बीस लोगों का एक ग्रुप होता है। और इसमें ये जो स्पेशली ग्रुप होता है वो रूरल वुमेन्स का है, ग्रामीण महिलाओं के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप को फॉर्म किया गया है।
Third one, they regularly saving. वो कंटिन्यू हर मंथ, एवरी मंथ एक लिटिल अमाउंट के अंदर एक थोड़ा सा अमाउंट सेव करते हैं और अपना एक अकाउंट ओपन कराते हैं बैंक्स में और उसको डिपॉजिट करते हैं और जब चाहे उसको बोरो कर सकते हैं। और ये अमाउंट जैसे 25 से 100 जो कि आपकी बुक्स में गिवन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि 25 से 100 ही हो, हम 100 से भी, 200 से भी, 500 से और 1000 से भी एक सेल्फ हेल्प ग्रुप की स्टार्टिंग कर सकते हैं। फोर्थ वन है the rate of interest is also very low like formal sector. Group self help जो ग्रुप के अंदर रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो भी बहुत कम होता है, फॉर्मल सेक्टर्स की तरह ही होता है। बैंक्स जैसे बैंक्स के अंदर एक चीप रेट प्रोवाइड किया जाता है, उसी तरह से जो आपके सेल्फ हेल्प ग्रुप है उसमें भी काफ़ी चीप रेट पर लोन प्रोवाइड किया जाता है एवरी मेंबर्स को जो कि इस सेल्फ हेल्प ग्रुप के मेंबर्स होते हैं। And the last one is banks also provide loan for self help group. और जो बैंक्स होते हैं, जब हमारा सेल्फ हेल्प ग्रुप बहुत ही ओल्ड हो जाता है, एक साल या दो साल अपनी कंटिन्यू सेविंग करते हैं, तो बैंक्स उनकी ट्रांजैक्शन के ब्याफ पर लोन प्रोवाइड करना शुरू कर देते हैं, जिससे कि ये सेल्फ हेल्प ग्रुप उस लोन को डिफरेंट एक्टिविटीज में यूज कर सकते हैं, एक छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं या फिर अपने क्राइसिस के टाइम पीरियड में अपने हेल्प कर सकते हैं। और इस बैंक्स के थ्रू जो लोन प्रोवाइड किया जाता है सेल्फ हेल्प ग्रुप के लिए, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बहुत ही चीप होता है। और ये लोन किसी एक मेंबर को ना नहीं दिया जाता है, जबकि पूरे ग्रुप्स को दिया जाता है। और ये ग्रुप्स डिसाइड करेगा कि ये लोन एक को ही देना है, कोई बिजनेस शुरू करना है या फिर एवरीवन के अंदर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाना है। स्टूडेंट्स, आज हमारा लेसन कंप्लीट होता है। नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट डे में प्रेजेंटेशन रखेंगे। Thank you.